नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? संसद और राज्य विधानमंडल टॉपिक को हमने कंप्लीट किया और ये केवल संसद और राज्य विधानमंडल टॉपिक के बारे में हम लोगों ने चर्चा नहीं की, बल्कि हमने विधानसभा के नियमों की चर्चा की, हमने संसदीय लोकसभा के नियमों के बारे में चर्चा की, संसदीय समितियों के बारे में चर्चा की, विधानसभा की समितियों के बारे में चर्चा की, यहाँ तक कि हम लोगों ने जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम और जो है संघ राज्य क्षेत्र अधिनियम 1963 के बारे में भी हम लोगों ने बातचीत की। इस टॉपिक में बहुत सारी टेबल के माध्यम से, बहुत सारी सारणियों के माध्यम से, चार्ट के माध्यम से चीजों को सरल करने का प्रयास किया। बहुत लंबा टॉपिक था, इस बात को मैं जानता हूं, लेकिन आप चिंता नहीं करें, कंटेंट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब वक्त है संसद और राज्य विधानमंडल से आज तक प्रतियोगिता परीक्षाओं में आए हुए प्रश्नों के बारे में चर्चा करने की। और आप लोग जानते हैं कि हम चाहे तो 500 से अधिक प्रश्नों पर चर्चा कर सकते हैं, लेकिन वो फिर अप्रासंगिक हो जाएगी। 150, 150 प्रश्न मैं इस कक्षाओं में लेकर आया और मुझे लगता है कि दो कक्षाएं रहेगी तब ये 150 प्रश्नों के बारे में हम लोग चर्चा कर पाएंगे। बहुत शानदार प्रश्न है, विशेष रूप से कॉलेज व्याख्याता 2024 में जो प्रश्न आए हैं, इसके अलावा यूपीएससी प्री 2024 में जो प्रश्न आए, जेएलओ का जो पेपर हुआ 2023 में उसमें जो प्रश्न आए हैं, नेट का जो पेपर हुआ 2024 में जून में, उसमें बहुत शानदार प्रश्न आए। इसके अलावा तो स्कूल व्याख्याता 2022 है, 18 है, संस्कृत डिपार्टमेंट 20 है, कॉलेज व्याख्याता के है 2013, 18, 15, इनमें जो प्रश्न आए उनके ऊपर तो हम चर्चा करेंगे। साथ ही नेट के एग्जाम में आए हुए प्रश्नों के बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। बहुत अच्छे प्रश्न हैं और टॉपिक जितना आपको दिखता उतना सरल है नहीं, बड़े गंभीर प्रश्न यहां से निकाले जाते हैं और आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद ये समझ पाएंगे कि वास्तव में किस प्रकार के प्रश्न आ रहे हैं। चूंकि कुछ प्रश्न यूट्यूब के हमारे मित्रों के लिए भी रहेंगे और यदि आप में से कोई पॉलिटिकल एकेडमी से जुड़ना चाहता है और स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहा है तो आप हमारे पॉलिटिकल एकेडमी ऐप को अवश्य डाउनलोड करें, वहां डेमो क्लासेस जाकर देखें, नोट्स को देखें, उसकी कुछ पीडीएफ हमने ओपन कर रखी है और आपको लगता है कि पॉलिटिकल एकेडमी आपकी सारथी की भूमिका निभा सकता है स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान से तैयारी करने के संदर्भ में, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। इस बैच में स्कूल व्याख्याता के पाठ्यक्रम के अलावा 11 और 12 कक्षा इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी का बहुत जबरदस्त रोल रह रहा है। लगातार आप लोग देख रहे हैं हर एग्जाम में स्कूल व्याख्याता बनने ही आपको कक्षा इलेवेंथ और ट्वेल्थ को अध्यापन करवाने के लिए हैं इन कक्षाओं को, तो प्रश्न आने ही है। दूसरा, इसमें 5000 प्लस एमसीक्यूज के वीडियो हल मिलेंगे आप लोगों को। 5000 प्रश्नों के एमसीक्यूज के वीडियो हल के बारे में बात करने का मतलब है आप 15 से 20,000 प्रश्नों तक आपकी पहुंच हो जाती है, पूरे टॉपिक का आप लोग का, आप लोगों का रिवीजन हो जाता है। जैसे हम 150 क्वेश्चन की इस वीडियो में बात करेंगे, दो वीडियो में आने वाले, तो आप लोग सोचिए कि 150 नहीं, हम लगभग 500 प्रश्नों को कवर कर दे, करेंगे, पूरे टॉपिक का हम इसमें रिवीजन करेंगे। तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है।
और इसके अलावा पाँच हजार प्लस प्रश्न के टेस्ट जो कि पाठ्यक्रम पूरा होने के बाद अधिकतम टेस्ट हम उपलब्ध करवाएंगे, वो भी इसके साथ में शामिल है। और सबसे महत्वपूर्ण बात तो यह है कि जो कोर्स की जो वैलिडिटी है, जो वैधता है, वो दो वर्ष तक है, आपको बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। खैर, बिना समय गवाए हम सीधे चलते हैं जिस उद्देश्य से कक्षा हम लोग लेकर आए हैं, और पहला ही प्रश्न आप लोगों के सामने है। सबसे पहले मैंने जेएलओ 2023 का जो एग्जाम हुआ उसके प्रश्न लिए। पंद्रह प्रश्न लगभग इस टॉपिक में से उस एग्जाम में आए हुए थे और बड़े अच्छे प्रश्न थे। आप समझना इन प्रश्न के माध्यम से कि किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कंपटीशन के एग्जाम में, आजकल प्रश्नों की प्रकृति किस प्रकार की हो चुकी है, इन चीजों को आपको लोगों के लिए समझना बहुत अधिक जरूरी है। निम्नलिखित में से किस मामले में संसद को राज्य सूची पर कानून बनाने की शक्ति नहीं है? एक्चुअली संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है, आप लोग जानते हैं। विशेष परिस्थितियों में संसद के द्वारा राज्य सूची के विषय पर कानून बनाए जा सकते हैं। आप इस बात को जानते हैं कि अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत यदि राज्यसभा राज्य सूची के किसी भी विषय को राष्ट्रीय महत्व, नेशनल इंटरेस्ट का विषय घोषित कर देती है और उसके लिए यदि राज्यसभा अपनी उपस्थित और मतदान में भाग लेने वालों की दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर देती है, ध्यान रखना, उपस्थित और मतदान करने वालों के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर देती है, तो ऐसी स्थिति में संसद को उस विषय पर कानून बनाने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। हालांकि इस प्रकार से बनाए जाने वाले कानूनों की जो अवधि होती है वो एक वर्ष के लिए तक के लिए रहती है, यह बात भी आप लोग जानते हैं। अनुच्छेद दो सौ पचास के तहत यदि राष्ट्रीय आपातकाल लागू है तो राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान संसद जो है राज्य सूची के विषय पर क्या बना सकती है, कानून बना सकती है, लेकिन ऐसे कानूनों की अवधि आपातकाल की समाप्ति के बाद अधिकतम छह माह तक रह सकती है, ऐसा इसमें स्पष्ट उल्लेख है। आर्टिकल 251 में क्या लिखा हुआ है? आर्टिकल 251 में इस बात का स्पष्ट उल्लेख है कि आर्टिकल 249 और 250 के तहत संसद जब विधि बनाती है राज्य सूची के विषय पर, और ऐसी स्थिति में यदि राज्य विधानमंडल ने पहले से कोई कानून बना रखा है या राज्य विधानमंडल बाद में कोई कानून बनाती है, तो ऐसी स्थिति में संसद द्वारा बनाए गए कानूनों को वरीयता दी जाएगी या संसद द्वारा बनाए गए कानून ही मान्य होंगे और राज्य विधानमंडल द्वारा बनाए गए कानून उस मात्रा तक शून्य होंगे जब तक कि संसद द्वारा बनाए गए कानूनों को वो टच करते हैं या उसका उल्लंघन करते हैं। अनुच्छेद दो सौ इक्यावन के बाद हम बात करते हैं अनुच्छेद दो सौ बावन, टू फिफ्टी टू। चूंकि मैं हमेशा दो से याद रखवाता हूं कि दो या दो से अधिक राज्य यदि ऐसा विनिश्चय करते हैं इस प्रकार का निर्णय लेते हैं या ऐसा प्रस्ताव पारित करके संसद के पास में भेजते हैं कि संसद को अमुक राज्य सूची के विषय पर कानून बनाना चाहिए। ये बात स्वाभाविक है कि जो राज्य इस प्रकार का प्रस्ताव पारित करके संसद के पास भेजते हैं और संसद उस संदर्भ में कोई कानून बनाती है राज्य सूची के विषय पर, तो उन्हीं राज्यों के लिए वो लागू होगी। यानी कि राज्य विधानमंडल की सहमति से, राज्य विधानमंडल की सहमति से दो या दो से अधिक राज्य विधानमंडल की सहमति से प्रस्ताव पारित किया जाता है राज्य विधानमंडल के द्वारा, तो ऐसी स्थिति में संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। लेकिन संसद ने कानून तो इन दो या दो से अधिक जिन राज्यों ने सहमति दी, जो प्रस्ताव पारित करके भेजा, उन राज्यों में वो राज्य सूची के विषय पर बनाया गया कानून लागू होगा। लेकिन अन्य राज्य भी उसको अपना सकते हैं, अन्य राज्य भी अपने राज्य में उसे क्या कर सकते हैं, लागू कर सकते हैं। इस प्रकार का प्रावधान है। उसके बाद में आर्टिकल 253, आप कहोगे सर आपने 252 और 253 की कहीं चर्चा नहीं की इस टॉपिक में, तो चर्चा इसलिए नहीं की क्योंकि जब हम केंद्र राज्य संबंध की बात करेंगे तब इन आर्टिकल के बारे में हम लोग चर्चा कर लेंगे। क्योंकि इस टॉपिक में हमने 249 के बारे में बातचीत की है, राष्ट्रपति वाला टॉपिक था उसमें हमने 250 के बारे में राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान हमने चर्चा की। क्योंकि 252 और 253 ये दो ऐसे आर्टिकल है, इसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे जब केंद्र राज्य संबंधों के बारे में चर्चा करेंगे। तब मुझे लगा इस प्रश्न को यहां ले लेना चाहिए। अनुच्छेद दो के तहत भारत सरकार ने कोई अंतर्राष्ट्रीय संधि, करार या समझौता किया है, अंतर्राष्ट्रीय संधि या समझौता, और इस अंतर्राष्ट्रीय संधि या समझौते के क्रियान्वयन के लिए, इसके क्रियान्वयन के लिए संघ सरकार यानी कि संसद राज्य सूची के विषय पर भी क्या बना सकती है, कानून बना सकती है। उसके क्रियान्वयन में कहीं राज्य सूची का विषय आड़े आ रहा है तो ऐसी स्थिति में जो है कानून बनाया जा सकता है। बड़े महत्वपूर्ण प्रावधान है चारों आर्टिकल, और ध्यान रखना अनुच्छेद 254 में इस बात का स्पष्ट उल्लेख है कि राज्य सूची के विषय पर संसद यदि कानून बनाती है इन परिस्थितियों के अंतर्गत, तो ऐसी स्थिति के अंतर्गत संसद द्वारा बनाए गए कानूनों को वरीयता दी जाएगी। इस बात का भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो two two forty nine, two fifty, two fifty two और 253 के बारे में हमने आपके सामने बात रखी। अब इस प्रश्न को हल कीजिए, चुटकियों में हल नहीं होगा। क्यों नहीं होगा अभी बात करेंगे। सार्वजनिक हित में यदि राज्यसभा द्वारा ऐसा घोषित किया जाता है, मैं इस प्रश्न के माध्यम से आपको एक बहुत जबरदस्त मैसेज देना चाहता हूं, एक संदेश देना चाहता हूं, एक हिदायत देना चाहता हूं, आप लोगों को सतर्क करना चाह रहा हूं और बार-बार मैं कॉन्स्टिट्यूशन की कक्षाओं में आप लोगों को सतर्क कर रहा हूं। बैर एक्ट की हुबहू लैंग्वेज पूछी जाती है, एक शब्द को इधर उधर कर दिया जाता है और वो कथन गलत हो जाता है। यानी कि एक वाक्य में मान लीजिए 20 शब्द है तो एक शब्द चेंज करेंगे और 19 शब्द एक जैसे रखेंगे। इसलिए एक एक शब्द को बहुत गंभीरता के साथ में, बहुत ध्यान के साथ में, बहुत ही परीक्षा हॉल में जब आप बैठते हैं तो उसको हर शब्द को इस आधार पर पढ़ना है कि ये गलत हो सकता है, सही हो सकता, कुछ भी हो सकता है। किसी भी प्रकार की पूर्व धारणा आप लोगों को नहीं रखनी है। अक्सर क्या होता है कि मैं ये कह रहा हूं कि ये कथन सही है लेकिन ये पूरा सही नहीं है। सही है लेकिन पूरा सही नहीं। पूरा सही क्यों नहीं? क्योंकि यहां हमने अभी चर्चा की राष्ट्रीय महत्व शब्द का उल्लेख है या राष्ट्रीय हित शब्द का उल्लेख है। महत्व की जगह हित देख लीजिए आप लोग, राष्ट्रीय हित में, राष्ट्रीय हित में यानी कि राज्यसभा अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय हित का विषय घोषित कर देती है और इस संदर्भ में उसको अपनी उपस्थित और मतदान करने वालों की दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित करना होता है। ध्यान रखना, यहां राष्ट्रीय हित है, सार्वजनिक हित नहीं है। बहुत ढंग से इस बात का ध्यान रखना है। यदि राज्यसभा ऐसा घोषित करती, बिल्कुल राज्यसभा ऐसा घोषित करती है, लेकिन उसको राष्ट्रीय हित में घोषित करना होता है यदि राष्ट्रीय हित है, सार्वजनिक हित नहीं है। जबकि आप लोग जानते हैं कि आर्टिकल 263 के तहत अंतर्राज्यीय परिषद का गठन राष्ट्रपति लोकहित में करते हैं। यह प्रश्न भी पूछा जा चुका है स्कूल व्याख्याता 2018 में कि राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना की जाती है। कितने भीतर के प्रश्न आ रहे हैं, कितने ढंग के प्रश्न आ रहे हैं, आप इस बात को तभी समझ पाएंगे जब इनको बहुत ही बारीकी से आप इन चीजों का अध्ययन करेंगे और प्रश्नों को ठीक से पढ़ेंगे और वहां से निकालेंगे कि यहां से गलत क्या हो सकता है, तभी इस प्रकार के प्रश्नों को ठीक से हल किया जा सकता है। तो अनुच्छेद दो में राष्ट्रपति अंतर्राज्यीय परिषद का गठन लोकहित में करते हैं, वहां राष्ट्रीय हित नहीं है, या राष्ट्रीय हित है, सार्वजनिक हित नहीं है। क्या मेरी बातें आप लोग समझ पा रहे हैं? तो यह कथन हो गया आप लोगों के गलत। आगे देखिए, आपातकाल लागू होने पर हमने बात की अनुच्छेद 250 के तहत राज्य सूची के विषय पर कानून बनाए जा सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय समझौते लागू होने पर हमने बात की अनुच्छेद दो सौ तिरपन के तहत, दो राज्यों की सहमति होने पर अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत। चूंकि इस बात का उल्लेख तो 249 में है, लेकिन यहां सार्वजनिक हित की जगह क्या है, राष्ट्रीय हित है। इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ये, क्योंकि आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस मामले में संसद को राज्य सूची पर कानून बनाने की शक्ति नहीं है। अब जो ठीक से इन शब्द को नहीं पढ़ पाता है वो कहता है चारों ही विकल्प सही है, प्रश्न ही गलत है, डिलीट होगा। <laughs> डिलीट नहीं होता है, ध्यान रखना। इस प्रकार के प्रश्न बड़े सुंदर पूछे जाते हैं। ये बहुत अच्छा प्रश्न है, मुझे बहुत बढ़िया प्रश्न लगा। वास्तव में गंभीरता से तैयारी करते हैं वो ऐसे प्रश्नों को हल कर पाते हैं और उन्हीं का सिलेक्शन होता है। किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने, या किस होगा, आप भी अपनी पीडीएफ में संशोधन कर दें यदि आपके पास है तो, यदि आपने प्रिंट आउट निकाल रखा है तो। किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि संसद को मूल अधिकारों में संशोधन करने की शक्ति प्राप्त है, परंतु वो संविधान के मूल ढांचे में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर सकती? बहुत सरल प्रश्न है, जेलो वाले प्रश्नों की चर्चा कर रहे हैं हम लोग। 2023 में जो पेपर हुआ, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, 24 अप्रैल 1973। इन वादों के अब आप लोगों को जो काफी प्रसिद्ध वाद है उनकी दिनांक भी याद होनी चाहिए, क्योंकि स्कूल व्याख्याता में यह प्रश्न भी पूछ लिया गया था कि गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य कब निर्णय दिया गया, दिनांक तक पूछ ली गई, इसलिए इसको याद रखना पड़ेगा। सबसे बड़ी संवैधानिक पीठ थी, कई बार चर्चा कर चुके हैं। 6-7 से निर्णय आया था। एस एम सीकरी साहब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, वही संविधान पीठ के अध्यक्ष थे और बड़ा जबरदस्त निर्णय है, आप सब लोग जानते हैं। और इसी निर्णय में संविधान के मूल ढांचे की अवधारणा का प्रतिपादन किया गया, आधारभूत संरचना के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया कि संसद संविधान में संशोधन तो कर सकते हैं, कर सकती, क्योंकि 1967 में जो गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य वाद था उसमें 11 न्यायाधीशों की संविधान पीठ थी। उस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि संसद को मूल अधिकारों में संशोधन करने का कोई अधिकार नहीं है। आगे आइए, भारत के संविधान के अंतर्गत दल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता के बारे में उपबंध किया गया है। आप लोग जानते हैं कि मूल संविधान में दल बदल के संदर्भ में किसी प्रकार का कोई प्रावधान नहीं था। आप कहोगे क्यों? हमारे संविधान सभा के सदस्यों का मानना था कि साहित्य कोई ऐसा सदस्य रहेगा जो किसी अन्य राजनीतिक दल से चुनाव चिन्ह के आधार पर चुनाव जीतकर संसद में जाएगा, विधानसभा में जाएगा और अपने कुछ स्वार्थ के लिए या अपने हित के लिए वो दल बदल कर देगा। इसलिए संविधान में दल बदल के संदर्भ में किसी प्रकार का कोई प्रावधान नहीं था। प्रारंभ में चूंकि केंद्र में और राज्यों में एक दल की सरकार रही थी, कांग्रेस पार्टी की, इसलिए दल बदल के ज्यादा मामले आए नहीं। लेकिन 1967 का वर्ष आप लोगों को याद आ रहा होगा जब कांग्रेस पार्टी, और यह प्रश्न पूछा गया अभी हाल ही के एक एग्जाम में, आ, हाल ही का मतलब जिस दिन मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस दिन की बात कर रहा हूं, 2024 में यह प्रश्न पूछा गया था, साहित्य नेट वाले पेपर में प्रश्न था 2000 जून, जून 2024 का, जो रद्द भी हो गया, पर प्रश्न हमारे लिए महत्वपूर्ण है। 1967 के जो चौथे आम चुनाव हुए थे उसमें कांग्रेस पार्टी 9 राज्यों में अपनी सरकार नहीं बना पाई, 9 राज्यों में गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी। तमिलनाडु एक मात्र ऐसा राज्य था जहां क्षेत्रीय दल डीएमके की सरकार बनी थी। 1967 में बहुत से राज्यों में सरकारों के बनने और बिगड़ने में दल बदल का महत्वपूर्ण योगदान रहा। संयुक्त विधायक दल की सरकारें बनी थी कई राज्यों में। बाकी एक राज्य था तमिलनाडु जहां स्पष्ट क्षेत्रीय दल को जो है बहुमत प्राप्त हुआ था।
1967 में भारतीय राजनीति में दल बदल की प्रवृत्ति प्रारंभ होती है। क्या है दल बदल? आप सब जानते हैं कि किसी राजनीतिक दल के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ने के बाद में वो यदि अन्य राजनीतिक दल में शामिल हो जाता है या जिस राजनीतिक दल के समर्थन में मतदान करना होता उसके विपरीत मतदान करता है या निर्देशों का पालन नहीं करता, तो ऐसी स्थिति में दल बदल माना जाता है। 1967 में दल बदल की प्रवृत्ति इतनी अधिक चली गई कि एक गयालाल नाम का विधायक थे हरियाणा के, और वो 15 दिन में अपनी पार्टी को तीन बार छोड़ते हैं, और जब तीन चौथी बार जब वापस आने की जब बात करते हैं, यानी कि कांग्रेस छोड़कर दूसरे दल में गए, फिर आए, फिर गए, फिर आए, फिर गए, तो हरियाणा में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में राव वीरेंद्र सिंह से पूछा गया कि क्या है, तब उन्होंने कहा गयाराम थे आयाराम हो गए। तो आयाराम गयाराम का जो जुमला है, कभी ये प्रश्न पूछा जा सकता है आप लोगों से, आयाराम गयाराम का जो जुमला है ये किससे जुड़ा हुआ है? ये दल बदल से जुड़ा हुआ है। 52 अमेंडमेंट 1985 में बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस के तहत भारतीय संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई जो दल बदल से संबंधित है, और इस दसवीं अनुसूची की जो धारा दो है, इस धारा दो में चार प्रकार के प्रावधानों का उल्लेख है जिसके तहत किसी भी विधायक की दल बदल के आधार पर सदस्यता को समाप्त किया जा सकता है। और धारा छह के तहत, धारा छह के खंड एक के तहत विधानसभा के संबंधित सदन के अध्यक्ष या सभापति को यह शक्ति दी गई है। इस संदर्भ में राष्ट्रपति के पास किसी प्रकार की कोई शक्ति नहीं है। पहला, यदि कोई यदि कोई विधायक एक राजनीतिक, यदि कोई विधायक स्वेच्छा से स्वेच्छा से किसी दल की सदस्यता छोड़ देता है तो भी उसकी सदस्यता समाप्त हो जाती है। दूसरी बात, यदि कोई विधायक या संघ में बात करें तो सांसद या दल का सदस्य जिस दल के चुनाव चिन्ह के आधार पर वो चुनाव लड़के जाता है, यदि वो अपने दल का जो प्राधिकृत होता, जो अधिकृत व्यक्ति होता, उसके निर्देशों का पालन नहीं करता है और उसके द्वारा दिए गए निर्देशों के आधार पर वो मतदान नहीं करता है, वो उनके पक्ष में वोटिंग नहीं करता, विपक्ष में वोटिंग कर देता है, और ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति में पंद्रह दिन की अवधि के भीतर, पंद्रह दिन की अवधि के भीतर यदि संबंधित प्राधिकारी उसके माफ नहीं कर देता उसको, तो ऐसी स्थिति में सदन के सभापति अध्यक्ष उसकी सदस्यता को समाप्त कर देते हैं। वापस समझिए, यदि किसी भी दल का सदस्य दल के पक्ष में मतदान नहीं करता है या दल के प्राधिकृत अधिकारी के द्वारा या प्राधिकृत व्यक्ति के द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन नहीं करता है, तो ऐसी स्थिति में उसकी सदस्यता तब समाप्त की जा सकती है जब पंद्रह दिन के भीतर उसको माफ नहीं किया जाता है, कि पंद्रह दिन के भीतर उसको माफ किया जा सकता है। तीसरी बात लिखी हुई है, जो निर्दलीय होते हैं, निर्दलीय का मतलब है जो स्वतंत्र उम्मीदवार, जो किसी भी राजनीतिक दल से संबंधित नहीं है, किसी भी राजनीतिक दल से संबंधित नहीं है, यदि निर्दलीय किसी भी राजनीतिक दल में शामिल हो जाते हैं।
यानी कि कोई भी निर्दलीय एमएलए है या एमपी है जो किसी भी दल के चुनाव चिन्ह के आधार पर चुनाव जीतकर नहीं जाता, वो निर्दलीय है। वो यदि किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाता तो उसकी दल बदल के आधार पर सदस्यता समाप्त की जा सकती है। और नंबर चार, नाम निर्देशित। नाम निर्देशित का मतलब मनोनीत। यदि कोई मनोनीत सदस्य मनोनीत होने की तिथि से या शपथ लेने के, यदि कोई मनोनीत सदस्य संसद में, राज्य विधानमंडल में, यदि कोई मनोनीत सदस्य जिस दिन वो शपथ लेता है, उस शपथ लेने के छह माह के बाद यदि किसी अन्य राजनीतिक दल में या किसी राजनीतिक दल में शामिल हो जाता है, तो ऐसी स्थिति के अंतर्गत छह माह की समाप्ति के बाद यदि वो किसी दल में शामिल हो जाता है तो उसकी सदस्यता को भी समाप्त किया जा सकता है। तो बड़ी महत्वपूर्ण बातें मैंने आप लोगों के साथ में साझा की है। उत्तर तो इसका दसवीं अनुसूची है, लेकिन इसकी हमने इसके साथ बहुत से और फैक्ट के बारे में आप लोगों के साथ में साझा की बातें। चौथा प्रश्न, निम्नलिखित में से किस संशोधन ने अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में, यह अनुच्छेद तेरह है, आपके नोट्स की पीडीएफ में यदि अठारह है तो इसको संशोधित कर लीजिए। निम्नलिखित में से किस संशोधन ने अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में अनुच्छेद तेरह की कोई बात इस अनुच्छेद के अधीन किए किसी संशोधन को लागू नहीं होगी का प्रावधान शामिल किया गया? इसके लिए आपको समझना होगा 24 अमेंडमेंट 1971। लेकिन 24 अमेंडमेंट 1971 पे चर्चा करने से पहले आपको समझना होगा गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवादी वाद। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य 1967 में जब सुप्रीम कोर्ट ने यह निर्णय दिया कि संसद को मूल अधिकारों में संशोधन करने का कोई अधिकार नहीं है। दूसरी बात इन्होंने कहा कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है, न कि इस बात का उल्लेख है कि संविधान में संशोधन करने की शक्ति संसद के पास में है। इसका तोड़ निकालने के लिए इंदिरा गांधी की सरकार उस समय थी और न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच में जबरदस्त संघर्ष चला था। हमने मौलिक अधिकार में भी बहुत डिटेल में इसके बारे में चर्चा की है। चौबीसवें संविधान संशोधन 1971 के तहत गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद में दिए गए निर्णयों को अप्रभावी करने के लिए कुछ प्रावधान किए गए और इसके लिए आपको चार प्रावधान आप लोगों को ध्यान में रखने होंगे। कितने? चार। सबसे पहले अनुच्छेद तेरह चार नामक एक धारा जोड़ी गई मौलिक अधिकार में। अनुच्छेद तेरह में विधि शब्द की परिभाषा है, आप लोग इस बात को जानते हैं। और अनुच्छेद तेरह में तेरह चार नामक एक धारा जोड़ी गई और यह प्रावधान किया गया कि अनुच्छेद 368 की विधि से जो संविधान में संशोधन किए जाते हैं वो विधि शब्द के दायरे से क्या है, बाहर है। यानी कि अनुच्छेद तेरह चार में इस बात को जोड़ा गया था कि इस अनुच्छेद की कोई भी बात, यानी अनुच्छेद तेरह की कोई भी बात अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अधीन किए गए इस संविधान के किसी भी संशोधन पर लागू नहीं होंगे। इसका मतलब अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की प्रक्रिया से जो भी संविधान में संशोधन किए जाएंगे उन्हें विधि शब्द की परिभाषा से क्या कर दिया, बाहर कर दिया। चूंकि अब विधि शब्द की परिभाषा से बाहर कर दिया, इसका मतलब है कि उसको न्यायपालिका में चुनौती नहीं दी जा सकती है। तो पहला प्रावधान तो ये किया, ठीक है। दूसरा, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में एक, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ तीन या दो है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो, तीन और चार, पांच। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में मूल संविधान में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एक, दो के संदर्भ में प्रावधान था। बाद के आर्टिकल बाद में जोड़े गए, अलग-अलग संविधान संशोधन के तहत इसमें जोड़े गए। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दो का प्रावधान जो पहले से था उसमें संशोधन करके यह प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति, राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की विधि से जो संविधान संशोधन होते हैं उनको अनुमति देंगे। इसका मतलब चौबीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर के तहत राष्ट्रपति को संविधान संशोधन विधेयक पर हस्ताक्षर करने के लिए क्या किया गया, बाध्य किया गया। इसका मतलब राष्ट्रपति संविधान संशोधन विधेयक पर हस्ताक्षर रोक नहीं सकते हैं, वो इन्हें पुनर्विचार हेतु नहीं भेज सकते हैं। यह प्रावधान किया गया चौबीस अमेंडमेंट नाइनटीन सेवेंटी वन के तहत। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ पहले से मूल संविधान में था। पहले प्रावधान यह था कि राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के पश्चात वो संविधान में संशोधन हो पाएगा, अन्यथा नहीं हो पाएगा। बाद में कर दिया कि राष्ट्रपति अनुमति देंगे, यानी कि राष्ट्रपति को अनुमति देने के लिए क्या किया गया, बाध्य दिया, बाध्य किया गया कि राष्ट्रपति ऐसे विधेयकों को अपनी अनुमति देंगे। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ तीन एक नया आर्टिकल जोड़ा गया चौबीस अमेंडमेंट नाइनटीन सेवेंटी एट के द्वारा, और आपके क्वेश्चन में जो लैंग्वेज लिखी हुई है वो कि वो यहां है कि अनुच्छेद तेरह की कोई बात इस अनुच्छेद के अधीन किए गए किसी संशोधन पर लागू नहीं होगी। यानी कि अनुच्छेद तेरह के अधीन जो प्रावधान है वो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत लागू नहीं होंगे। इसका मतलब है कि विधि शब्द के दायरे से इसको क्या कर दिया गया, बाहर कर दिया गया। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में इस प्रकार का प्रावधान किया गया।
तो कुल मिलाकर एक हमने देखा तेरह चार और एक महत्वपूर्ण और प्रावधान किया गया अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एक। इसको समझिए जरा, क्योंकि गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद में मूल संविधान में था, बस थोड़ी सी लैंग्वेज परिवर्तित की गई। इसकी जो हेडिंग थी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में मूल संविधान में प्रावधान था संविधान संशोधन की प्रक्रिया। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है, न कि इस बात का उल्लेख है कि संविधान संशोधन की शक्ति संसद के पास है। इंदिरा गांधी की सरकार थी, उन्होंने कहा चलिए कहां दिक्कत है, और इसी चौबीसवें संविधान संशोधन के तहत अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन की प्रक्रिया के साथ में संविधान में संशोधन करने की संसद की शक्ति जैसी शब्दावली का प्रावधान किया गया। तो आज की तारीख में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में लिखा हुआ है संविधान संशोधन की प्रक्रिया और संविधान में संशोधन करने की संसद की शक्ति। तो संविधान में संशोधन करने की शक्ति किसके पास है? संसद के पास है। हालांकि स्वाभाविक रूप से पहले भी संसद के पास थी, लेकिन गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद में जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन की शक्ति का उल्लेख ही नहीं है, अतः संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति नहीं है, तो इंदिरा गांधी की सरकार ने यह प्रावधान भी कर दिया अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एक में कि संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया तथा संविधान संशोधन करने की संसद की शक्ति, तो यह प्रावधान किए गए। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ चार और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ पांच का जो प्रावधान किया गया वो 42 अमेंडमेंट 1976 के तहत किया गया और इसके तहत संविधान में संशोधन करने की संसद की शक्ति को असीमित किया गया, उसके, उसको न्यायाधीन प्रक्रिया से बाहर किया गया कि उसको न्यायपालिका में चुनौती नहीं दी जा सकती। संसद की संविधान संशोधन की शक्ति को असीमित किया गया, सभी प्रकार के बंधनों से क्या किया गया, मुक्त किया गया। हालांकि आगे एक प्रश्न आएगा कि मिनर्वा मिल्स बनाम भारत संघवाद 1980 में इन दोनों धाराओं को, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की धारा नंबर चार और धारा नंबर पांच दोनों को निरस्त कर दिया गया, अवैधानिक घोषित कर दिया गया। यानी कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत भी संसद संविधान में कोई ऐसा संशोधन करती है और यदि वो संविधान के मूल ढांचे के विरुद्ध है तो उसको न्यायपालिका में चुनौती दी जा सकती है। अन्य परिस्थितियों में उसे न्यायपालिका में चुनौती नहीं दी जा सकती है, क्योंकि आज की तारीख में भी अनुच्छेद तेरह की धारा चार है और उसमें इस बात का स्पष्ट उल्लेख है कि अनुच्छेद अड़सठ के तहत किए गए प्रावधान अनुच्छेद तेरह के आ, के दायरे से बाहर होंगे। इनकी संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ से जो किए जाते हैं वो विधि शब्द के दायरे से क्या किए गए, बाहर किए गए। बहुत महत्वपूर्ण बातें मैंने आप लोगों के साथ में साझा की, तो इसका उत्तर तो हो जाएगा 24 अमेंडमेंट 1971, लेकिन इन बातों को भी आपके लिए जानना जरूरी था। आगे देखिए, संवैधानिक संशोधन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है?
न्यायपालिका ने कौन सा निर्णय कब दिया, उसकी दिनांक पूछने लग गए आजकल। कौन सा संविधान संशोधन कब हुआ यह पूछा जाने लग गया है। आने वाले समय में यह भी पूछा जाएगा कि कौन सा संविधान संशोधन कब लागू हुआ। इसलिए मैंने आपको जो कंटेंट दिया उसमें प्रत्येक संविधान संशोधन के ब्रैकेट में प्रभावी लागू लिखा है कि कौन सा संविधान संशोधन कब लागू हुआ। जैसे 42 अमेंडमेंट 1976, 1977 में लागू हुआ था। 44 अमेंडमेंट 1978, 1979 में लागू हुआ था। इन बातों का भी अब आप लोगों को ध्यान रखना होगा। मुझे तो लगता है आने वाले समय में यह प्रश्न भी पूछा जाएगा कि कौन सा प्रावधान किस संविधान संशोधन की कौन सी धारा के तहत किया गया। यही कारण है कि हमने आपको कंटेंट में उन धाराओं का भी उल्लेख किया है, क्योंकि एक ही संविधान संशोधन के तहत बहुत से प्रावधान किए जाते हैं, बहुत सी चीजों को जोड़ा जाता है, तो उसमें धाराओं के आधार पर होता है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। इस प्रश्न के माध्यम से मैं बहुत से कॉन्सेप्ट आपके क्लियर करना चाहता हूं। संवैधानिक संशोधन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसका मतलब है कि तीन संविधान संशोधन जो किए गए उसका वर्ष ठीक है, एक की दिक्कत है। बयालीसवां संविधान संशोधन 1975 नहीं है, 1976 है। मैं इस बात को जानता हूं कि प्रश्न तो किसी का गलत नहीं हुआ होगा, क्योंकि 42 अमेंडमेंट, 44 अमेंडमेंट, ये कुछ अमेंडमेंट ऐसे हैं जो तो हम लोगों को अंगुलियों पर याद होने चाहिए। और बयालीसवें संविधान संशोधन के बारे में आप लोग बहुत अधिक जानते हैं, हमने प्रधानमंत्री टॉपिक में बहुत विस्तार से चर्चा भी की थी। इकतीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1973 का है, चौहदवां संविधान संशोधन 1962 का है और सातवां संविधान संशोधन 1956 का है। सातवां संविधान संशोधन के बारे में भी आप बहुत ढंग से जानते हैं, जिसके तहत राज्य पुनर्गठन आयोग की रिपोर्ट को लागू करने के लिए राज्य पुनर्गठन अधिनियम बनाया गया और 1 नवंबर 1956 को लागू हुआ, जिसके तहत भारत में भारतीय संविधान में जो भाग 6, 7, 8 और 9 और इसके अंतर्गत जो मूल संविधान में ए, बी, सी और डी की श्रेणी में जो राज्यों को बांटा गया था, इसमें ब्रिटिश प्रांत थे, इसमें देशी रियासतें, इसमें चीफ कमिश्नर प्रांत और इसमें बाहरी अर्जित प्रदेश थे। इस ए, बी, सी, डी की श्रेणियों को क्या किया गया, समाप्त किया गया और संपूर्ण भारत में चौदह राज्य, चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। आप जानते हैं कि आज की तारीख में मैं जिस दिन कक्षा रिकॉर्ड कर रहा हूं उस दिन 28 राज्य और 8 संघ राज्य क्षेत्र है। तो इसको भी बहुत ढंग से जानते हैं, राज्यपाल के संदर्भ में बहुत से प्रावधान किए गए, आप सब इसको बहुत ढंग से जानते हैं। कुल मिलाकर दो संविधान संशोधन है जिसके बारे में मुझे लगता है आपके साथ में कुछ महत्वपूर्ण बातें साझा कर देनी चाहिए। आइए ठीक से समझे। मैं जानता हूं इससे वीडियो थोड़ा लंबा जरूर होता है, लेकिन ये चीजें आपके रिवीजन करवाती, बढ़िया रिवीजन करवाती है। सबसे पहले देखिए आप लोग 31 अमेंडमेंट 1973 क्या है, इसके तहत क्या प्रावधान किए गए। लेकिन इसके तहत जो प्रावधान किए गए उसे समझने से पहले एक बात हम और समझ लेते हैं कि मूल संविधान में अनुच्छेद 81 में जनता द्वारा प्रत्यक्षतः निर्वाचित लोकसभा की सदस्य संख्या 500 निर्धारित की गई थी अधिकतम।
अनुच्छेद 80 के तहत, अनुच्छेद 81 के तहत जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित लोकसभा के सदस्यों की संख्या राज्यों में अधिकतम 500 हो सकती थी अनुच्छेद 331 के उपबंधों के अधीन रहते हुए। और अनुच्छेद 331 के उपबंधों के अधीन रहते हुए इसका मतलब है कि दो सदस्य एंग्लो इंडियन जो लोकसभा में मनोनीत किए जाने का प्रावधान किया गया था। हालांकि आप जानते हैं कि 25 जनवरी 2020 के बाद अब एंग्लो इंडियन के आरक्षण अप्रभावी हो गया, उसके बारे में कई बार हम लोग चर्चा कर चुके हैं। 31 अमेंडमेंट 1973 के तहत एक बहुत महत्वपूर्ण बात मैं आप लोगों के साथ में साझा करना चाह रहा हूं, लेकिन इससे पहले एक और बात आप लोगों को बता देता हूं। चौदहवां संविधान संशोधन जो 1962 था, इस संविधान संशोधन के तहत हमारी जो अनुच्छेद जो 81 है और जो चौथी अनुसूची है उसके अंतर्गत संशोधन किया गया था। क्या संशोधन किया गया था इसके बाद हम देखेंगे। पहले देख लेते हैं हम चौदहवें संविधान संशोधन को, क्योंकि पहले हुआ था, ताकि चीजें जुड़ जाएगी आपस में। तो चौदहवें संविधान संशोधन 1962 के बारे में बात कर देते हैं कि ये किससे संबंधित है। ये दोनों आर्टिकल इससे संबंधित है, इसलिए मैंने पहले आपको ये बताया कि मूल संविधान में लोकसभा की सदस्य संख्या के संदर्भ में यह प्रावधान किया हुआ था। चौदहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ किससे संबंधित है? फ्रांसीसी कुछ बस्तियां थी 1962 में, जिनका नाम था पुडुचेरी, कारिकल, माही और यमन। पुडुचेरी, पुडुचेरी, कारिकल, माहे और यमन, माहे है, माहे और यमन, इन सब का नाम किया गया पुडुचेरी। क्या नाम दिया गया इस पूरे क्षेत्र को? फ्रांसीसी बस्तियां, जो भारतीय बस्तियां फ्रांसीसी, पुडुचेरी, कारिकल, माहे और यमन, इन सब का नाम पुडुचेरी रखते हुए पुडुचेरी नाम से भारत के संघ राज्य क्षेत्र घोषित किया गया। तो इन सब का नाम क्या रखा गया? पुडुचेरी रखते हुए 1962 में पुडुचेरी को भारत का संघ राज्य क्षेत्र घोषित किया। आप लोग जानते हैं बेहतर तरीके से 1962 में और 1963 में संघ राज्य क्षेत्र अधिनियम 1963 बनाया गया, जिसके तहत बहुत से इनके संदर्भ में प्रावधान किए गए। एक तो बात हो गई है। दूसरा क्या किया गया? इसी चौदहवें संविधान संशोधन के तहत चूंकि पुडुचेरी को आपने संघ राज्य क्षेत्र बना दिया, तो ऐसी स्थिति में अनुच्छेद 81 और अनुच्छेद और अनुसूची 4 अनुसूची चार। अनुसूची चार में राज्यसभा की सीटों का आवंटन है और उसमें एक सीट राज्यसभा में पुडुचेरी के लिए निर्धारित की गई, जबकि अनुच्छेद 81 में लोकसभा की सदस्य संख्या के संदर्भ में प्रावधान है और लोकसभा में जो संघ राज्य क्षेत्रों से जो सदस्य निर्धारित किए गए थे, संघ राज्य क्षेत्र, हालाँकि मूल संविधान में तो संघ राज्य क्षेत्र से लोकसभा में ऐसी संख्या का कहीं उल्लेख नहीं था, लेकिन बाद में जब संघ राज्य क्षेत्रों से लोकसभा में सदस्य संख्या का जो प्रावधान किया गया, जो संख्या 20 थी, इस 20 को बढ़ाकर इस संविधान संशोधन के तहत कितनी कर दी गई? 25 कर दी गई। इस बात को आप लोगों को समझना पड़ेगा। संघ राज्य क्षेत्र की सदस्य संख्या लोकसभा में जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित होने वालों की संख्या जो 20 निर्धारित थी उसे बढ़ाकर 25 की गई। इस बात को आप लोगों को ध्यान में रखना है। तो एक सीट अनुसूची चार में संशोधन करके राज्यसभा की पुडुचेरी को दी गई और एक सीट ही लोकसभा को दी गई। लेकिन लोकसभा में सीटें आप लोग जानते हैं कि जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ पचास है, उसकी जो प्रथम अनुसूची है उस अनुसूची में लोकसभा की सीटें किस राज्य के लिए किस संघ राज्य क्षेत्र से कितनी होगी उसका वहाँ निर्धारण है, यहाँ पर इसमें नहीं है। यह बात भी आपको ध्यान में रखनी होगी। तो यह प्रावधान किया गया था चौदहवें संविधान संशोधन 1962 के तहत। अब इकतीसवें संविधान संशोधन को समझने का प्रयास करें। इकतीसवां संविधान संशोधन 1973, इसके तहत आपको यह समझ लेना जरूरी है कि इस संविधान संशोधन के तहत हम पढ़ते हैं कि जो 500 और 25 लोकसभा की जो सीटें थी उसे बढ़ाकर किया गया 545। जनता द्वारा निर्वाचित सदस्यों की संख्या की मैं बात कर रहा हूँ, दो एंग्लो इंडियन इसमें अलग है। 525 से बढ़ाकर संख्या कितनी की गई? 545। कैसे? क्योंकि राज्यों से राज्यों से लोकसभा की जो सीटें थी वो थी 500, कितनी थी? 500। और जो संघ राज्य क्षेत्र से संघ राज्य क्षेत्र से संघ राज्य क्षेत्र से हमने देखा कि चौदहवें संविधान संशोधन के तहत ही संघ राज्य क्षेत्र से जो सदस्य संख्या 20 थी इसको बढ़ाकर कितनी की गई? 25 की गई। तो यहाँ संघ राज्य क्षेत्रों से जो सदस्य संख्या वो कितनी थी लोकसभा में? 25 थी। ठीक से बात को समझना। और कुल मिलाकर इससे पहले लोकसभा की जो सदस्य संख्या थी वो 525 थी, यह आंकड़ा आप लोगों के सामने वो रहा। और दो एंग्लो इंडियन अलग है इसमें, इस बात का ध्यान रखना है। इकतीसवें संविधान संशोधन 1973 के तहत ये जो राज्यों से लोकसभा में सदस्य संख्या जो निर्धारित थी 500, इसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया? 525। कितना किया गया? 525। यानी इसमें कितनी प्लस हुई? 25 प्लस हुई। जबकि संघ राज्य क्षेत्रों से जो 25 सदस्य संख्या लोकसभा में निर्धारित थी, इसको घटा दिया 5 और इसको वापस कितना कर दिया, 20 कर दिया। यानी कि चौदहवें संविधान संशोधन के तहत 20 से बढ़ाकर 25 किया गया और इकतीसवें संविधान संशोधन 1973 के तहत 25 से घटाकर वापस कितनी कर दी, 20 कर दी। तो यहां 25 प्लस हुए और वहां 5 माइनस हुए, तो टोटली कितनी बढ़ गई, 20 बढ़ गई। अब जरा देखना आप लोग, 525 में 20 हम जोड़ते हैं तो कितने होते हैं, 545। मुझे लगता है कि आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं। अब इस बात को ठीक से और समझने का आप लोग प्रयास करना कि गोवा दमन दीव पुनर्गठन जो अधिनियम है, गोवा दमन दीव पुनर्गठन अधिनियम 1987, क्योंकि गोवा भारत का राज्य बन जाता है जो पहले केंद्र शासित प्रदेश था। गोवा दमन दीव पुनर्गठन अधिनियम 1987 के तहत ये जो राज्यों से जो संख्या जो ये 525 थी लोकसभा के लिए, इसको 5 प्लस करके कितनी कर दी जाती है, 530 कर दी जाती है। तो राज्यों से तो गोवा दमन दीव पुनर्गठन अधिनियम 1987 के बाद 530 हो गई और वहां कितनी निर्धारित है, 20, टोटल कितनी हो गई, 550 हो गई। और दो आपके अनुच्छेद 331 के तहत एंग्लो इंडियन के संदर्भ में प्रावधान था। तो 1987 से लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या पाँच सौ बावन हो गई थी। अब वर्तमान में वापस संख्या 550 हो सकती है, क्योंकि 2020 के बाद में एंग्लो इंडियन का प्रावधान समाप्त कर दिया गया। तो आज की तारीख में आर्टिकल 81 में इस बात का स्पष्ट उल्लेख है कि राज्यों से लोकसभा में जनता द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्यों की संख्या अधिकतम 530 हो सकती है। कितनी हो सकती है? 530। मूल संविधान में कितनी थी? 530। बात का ध्यान रखना है। जबकि संघ राज्य क्षेत्रों से प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? 20 हो सकती है अधिकतम। तो इस आधार पर 550 है। हालांकि कॉन्स्टिट्यूशन में आज भी लिखा हुआ है अनुच्छेद 331 के उपबंधों के अधीन रहते हुए, लेकिन आप जानते हैं कि उसकी अवधि को आगे नहीं बढ़ाया गया, इसके कारण जो है वो अप्रभावी हो गया। तो मुझे लगा कि इन दो संविधान संशोधन के माध्यम से मैं आपके लोकसभा की सदस्यता के संदर्भ में जितने भी मेरी समझ थी उसके अनुसार मैंने आप लोगों के सामने बात रखी ताकि आपके कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाए। तो इसका उत्तर तो हो गया बयालीसवां संविधान संशोधन, लेकिन इसके माध्यम से हमने बहुत से महत्वपूर्ण बातों को आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास किया है। अब अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में सौवें संविधान संशोधन अधिनियम का उद्देश्य क्या था? आप इस बात को बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं कि सौवां जो संविधान संशोधन है, एक बात और बता देता हूं इसमें कि ये जो 31 अमेंडमेंट 1973 था, इसके तहत एक परंतु जोड़ा गया था आर्टिकल 82 के बी के बाद, 81 के बी के बाद, 81 बी के बाद में एक परंतु जोड़ा गया और उसमें यह प्रावधान किया गया कि अनुच्छेद 81 के खंड 1 के जो ए में जो बात लिख रखी है वो उन राज्यों पे लागू नहीं होगी जिनकी जनसंख्या 60 लाख से कम है। आप कहोगे क्या?
अनुच्छेद 80 के खंड एक के ए में इस बात का स्पष्ट उल्लेख है कि जब राज्यों में लोकसभा की सीटों का निर्धारण किया जाएगा, प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों का जब निर्धारण किया जाएगा या सीटों का स्थान है, प्रादेशिक निर्वाचन नहीं है, जब स्थानों का निर्धारण किया जाएगा तो सभी राज्यों की जनसंख्या के अनुपात में यथासंभव एकता रखी जाएगी। यानी कि सभी राज्यों में लगभग उसका अनुपात बराबर रहे जनसंख्या के अनुपात में। लेकिन इसके बाद परंतु जोड़ के प्रावधान किया गया कि अनुच्छेद 81 एक के ए में जिस बात का उल्लेख है वो उन राज्यों पर लागू नहीं होगी जिनकी जनसंख्या 60 लाख से कम है, यानी कि 60 लाख से 60 लाख से अधिक जिनकी जनसंख्या है उन्हीं पर यह प्रावधान लागू होगा कि सभी राज्यों में लगभग बराबर सीटें जनसंख्या के अनुपात में रखी जाए, क्योंकि जिनकी संख्या वास्तव में 60 लाख से कम है वहां कुछ तो आपको लोकसभा की सीटें देनी ही होगी, उसमें सभी राज्यों के बराबर प्रावधान नहीं कर सकते हैं। सौवां संविधान संशोधन का उद्देश्य क्या था? संविधान में अनुच्छेद 371, ये जे कर देना आप लोग, सम्मिलित किया गया नहीं, ये 98 अमेंडमेंट वर्ष 2012 के तहत किया गया, जिसके तहत कर्नाटक राज्य के संदर्भ में विशेष प्रावधान किए गए। इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। तो 98 अमेंडमेंट वर्ष 2012 के तहत भारतीय संविधान में एक नया आर्टिकल जोड़ा गया तीन सौ इकहत्तर कैपिटल जे, जिसके तहत कर्नाटक के संदर्भ में विशेष प्रावधान किए गए। अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए सीटों के आरक्षण को अगले 10 वर्षों के लिए बढ़ाना। अनुच्छेद 334 में आरक्षण की अवधि का उल्लेख है, जो आरक्षण अनुच्छेद 331, 332, 333 और 334 के तहत दिया गया है। प्रति 10 वर्ष के बाद में मूल संविधान में 10 वर्ष था, इसकी अवधि को आगे बढ़ाया गया। अभी हाल ही की बात करें तो 104वें संविधान संशोधन वर्ष 2019 के तहत जो है उनके आरक्षण की अवधि को बढ़ाया गया और अब 25 जनवरी 2020 30 तक ये आरक्षण इनके लिए लागू रहेगा। और इसी संविधान संशोधन के तहत, इसी संविधान संशोधन के तहत आप लोगों को ध्यान रखना है कि एंग्लो इंडियन के आरक्षण की अवधि को आगे नहीं बढ़ाया गया। उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या का बढ़ना, तो आप लोग बेहतर तरीके से जानते हैं और हम सुप्रीम कोर्ट टॉपिक में बात भी करेंगे कि, और हमने चर्चा कर रखी है, आपको याद आ रहा है तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान संशोधन की जब मैंने विधियां आप लोगों को बताई थी तब हमने बातचीत की थी कि कुछ ऐसे संविधान के प्रावधान हैं जिनमें संशोधन करने के लिए अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की विधि के प्रयोग करने की कोई आवश्यकता नहीं है। और चूंकि जब अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की विधि के द्वारा जो संविधान संशोधन नहीं किए जाते हैं, यानी कि जो साधारण बहुमत के द्वारा संसद जैसे कानून बनाती है, वैसे बहुत से प्रावधानों में संविधान में संशोधन किए जा सकते हैं, लेकिन उनको संविधान संशोधन क्रमांक नहीं दिया जाता है। हमने वहां यह भी चर्चा की थी कि कुछ ऐसे प्रावधान हैं जिनमें संविधान में तो संशोधन होता है, लेकिन संविधान की जो भाषा है, संविधान की जो लैंग्वेज है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या मूल संविधान में थी एक मुख्य न्यायाधीश के अलावा सात न्यायाधीश, आज भी वही संख्या वहां पर लिखी हुई है। समय समय पर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या को बढ़ाया गया है। इनसे संबंधित जो अधिनियम है उसमें परिवर्तन होता रहता है। मूल जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आज भी वो संख्या वो की वो है। और दूसरी बात, चूंकि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने के लिए संसद को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की विधि से संविधान संशोधन करने की कोई आवश्यकता नहीं है, इसलिए तीसरी जो विधि है, या हम कह सकते हैं जो पहली विधि है जिसका अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में उल्लेख नहीं है, उस विधि से संसद जैसे सामान्य कानून बनाती है, उसी विधि से संविधान के बहुत से प्रावधानों में संशोधन कर सकती है। ऐसी स्थिति के अंतर्गत यदि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाई जा रही है, या किसी राज्य में विधानसभा का सृजन किया जा रहा है, उसका उत्साधन किया जा रहा है, या फिर किसी नए राज्य का निर्माण किया जा रहा है, सीमा में परिवर्तन किया जा रहा है, नाम में परिवर्तन किया जा रहा है, तो ऐसी स्थिति में, ऐसी स्थिति में संविधान संशोधन क्रमांक नहीं दिया जाता है। तो उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने से संबंधित कोई संविधान संशोधन आज तक नहीं है। अधिनियम जो है उसमें संख्या बढ़ती घटती रहती है। तो सीधा उत्तर तो इसका हो गया आप लोगों की भारत और बांग्लादेश के बीच में सीमा समझौता संधि। इस प्रश्न के माध्यम से एक और संदेश आपको देना चाहता हूं कि बहुत से ऐसे प्रश्न आते हैं जिनमें हो सकता सीधा हमें प्रश्न का उत्तर नहीं पता है, लेकिन हम विकल्प को गलत करते करते अंत में वहां तक पहुंच सकते हैं कि ये इसका उत्तर हो सकता, भले ही हमें सीधा सीधा उसका उत्तर ये जानकारी नहीं है। तो भारत और बांग्लादेश के बीच में जो सीमा समझौता हुआ था उससे संबंधित है। इस सीमा समझौते के बारे में भी दो बातें आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए कि 16 मई 1974 को जो भारत और बांग्लादेश के बीच में जो भूमि समझौता हुआ था उसको लागू करने के लिए, उस करार को लागू करने के लिए, और वर्ष 2011 में जो प्रोटोकॉल हुआ था भारत और बांग्लादेश के बीच में, अ, 16 सितंबर 2011, 16 सितंबर 2011, उन्हें प्रभावी बनाने के लिए सौवां संविधान संशोधन वर्ष 2015 में किया गया, नरेंद्र मोदी की सरकार के द्वारा किया गया। और इसके तहत प्रथम अनुसूची में संशोधन करते हुए भारत की जो 111 बस्तियां थी वो हमने किसको दी? बांग्लादेश को। अदला बदली की गई बांग्लादेश को, जबकि बांग्लादेश की जो 51 जो बस्तियां थी ये किसके पास में आई? भारत के पास में आई। इस बात का एक तो ध्यान रखना है। दूसरा, इसी संविधान संशोधन के तहत चार राज्यों की सीमाओं में परिवर्तन हुआ, चूंकि ये गांवों की अदला बदली की और इसका प्रावधान भी इसमें किया गया। इस संविधान संशोधन में उसका उल्लेख भी किया गया। ये प्रश्न भी एक बार पूछा गया था, अमेत्री बंगाल, मैं इसको ऐसे याद रखता हूं कि वो चार राज्य है, अ मे त्रि बंगाल। बाकायदा इस संविधान संशोधन के तहत इसका उल्लेख किया गया इसमें, और इसके तहत असम, असम, मेघालय, आरएस में यह प्रश्न पूछा गया था, मेघालय, त्रिपुरा, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल की सीमाओं में परिवर्तन हुआ और जिसके संदर्भ में इस संविधान संशोधन में इसका उल्लेख भी है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। तो बांग्लादेश के साथ में स्कूल व्याख्याता 2015 में भी यह प्रश्न पूछा गया था, काफी अच्छा प्रश्न है, आपको ध्यान होना ही चाहिए। तो इसका उत्तर आपके ये हो गया। अगला देखिए, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग के संबंधित कौन से संविधान संशोधन अधिनियम को उच्चतम न्यायालय की संवैधानिक पीठ ने असंवैधानिक घोषित कर दिया? चूंकि ये प्रश्न तो मुझे लेना था सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन मैंने इसलिए ले लिया क्योंकि हमने इसके संदर्भ में प्रधानमंत्री टॉपिक में हमने चर्चा की थी। निन्यानवे संविधान संशोधन को हमने देखा था जब हमने आ, मोदी गवर्नमेंट के संविधान संशोधन देखे थे, नरेंद्र मोदी के टेन्योर में जो महत्वपूर्ण अमेंडमेंट है उसके बारे में हमने बातचीत की। चूंकि संसद टॉपिक है तो मुझे लगा कि संविधान संशोधन से संबंधित जो प्रश्न है कुछ यहां भी ले लेने चाहिए। तो आप सब जानते हैं कि वो निन्यानवा संविधान संशोधन है, 2015, 1 जनवरी 2015 को लागू हुआ था, वर्ष 2014 का। निन्यानवा जो संविधान संशोधन है उसके तहत कॉलेजियम व्यवस्था जो थी न्यायाधीशों की नियुक्ति के संदर्भ में, चाहे उच्चतम न्यायालय चाहे उच्च न्यायालय है या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के स्थानांतरण के संदर्भ में जो कॉलेजियम के परामर्श से राष्ट्रपति के द्वारा जो निर्णय लिए जाते थे, उस कॉलेजियम व्यवस्था को समाप्त करके एनजेक की स्थापना की गई थी, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग की स्थापना की गई थी। मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जे एस कहर की अध्यक्षता में गठित संवैधानिक पीठ ने 16 अक्टूबर 2015 को पूरे के पूरे निन्यानवे संविधान संशोधन को अवैधानिक घोषित कर दिया गया। इसका कारण था कि Supreme Court Advocates on Record Association बनाम भारत संघवाद में यह निर्णय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया। वकीलों का एक संगठन है Supreme Court Advocates on Records Association, ये सुप्रीम कोर्ट में चले जाते हैं और इनका कहना था कि ये जो राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग का जो गठन किया गया है, जिसके तहत हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में तीन नए आर्टिकल जोड़े गए थे, 124 कैपिटल ए, 124 कैपिटल बी, 124 कैपिटल सी, और सुप्रीम कोर्ट के संदर्भ में और हाई कोर्ट के संदर्भ में बहुत से आर्टिकल में संशोधन किया गया था, वो संविधान के मूल ढांचे के विरुद्ध है। हम सुप्रीम कोर्ट टॉपिक में बहुत डिटेल में इसके बारे में और भी चर्चा करेंगे। चलिए, ये एकमात्र पूरा का पूरा संविधान संशोधन है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने असंवैधानिक घोषित किया, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। पांच सदस्य संविधान पीठ। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन भारित है और आप जानते हैं कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन भारित है संचित निधि पर। संचित निधि पर व्यय भारित है, इसका मतलब है कि इसके ऊपर बहस तो की जा सकती लेकिन मतदान नहीं किया जा सकता है। तो इस बात का ध्यान रखना, भारित व्यय है तो भारित व्यय के संदर्भ में आप उसमें कमी नहीं कर सकते हैं, आप उसके ऊपर चर्चा जरूर कर सकते हैं लेकिन उसके ऊपर मतदान नहीं किया जा सकता है। अब भारत की संचित निधि पर जो भारित व्यय है उन सब का उल्लेख है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 के खंड तीन में कि भारत की संचित निधि पर कौन-कौन सा व्यय भारित है, उन सब का प्रावधान है अनुच्छेद 112 तीन में। आप जानते हैं कि अनुच्छेद 112 बजट से संबंधित है, कॉन्स्टिट्यूशन में उसके लिए शब्दावली है, वार्षिक वित्तीय विवरण, और उसके अनुच्छेद 112 के खंड तीन में उन सब का उल्लेख है जिसका व्यय भारत की संचित निधि पर भारित है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट है, जिसमें राष्ट्रपति है, जिसमें हाईकोर्ट के न्यायाधीशों की पेंशन है, आप लोग ध्यान रखना, फेडरल न्यायाधीशों की भी पेंशन का प्रावधान उसमें है। और राष्ट्रपति के अलावा जो है राज्यसभा के सभापति और राज्यसभा के जो उपसभापति है, लोकसभा के अध्यक्ष और लोकसभा के उपाध्यक्ष है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश है, हाई कोर्ट के न्यायाधीशों की पेंशन है, सीएजी के न्यायाधीशों का वेतन और पेंशन है, ये प्रावधान जो है और संसद द्वारा अन्य जो भारित व्यय किए जाते हैं वो सब संचित निधि पर भारित व्यय है। आप मेरे से पूछ सकते हैं कि सर उपराष्ट्रपति, चूँकि उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति के नाम से कोई वेतन नहीं मिलता है, वो राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं, तो उनका वेतन भी यहाँ इसके ऊपर भारित है, संचित नीति पर भारित है। और दूसरी बात, जब वो राष्ट्रपति के रूप में काम करते हैं तो राष्ट्रपति के रूप में उनको वेतन प्राप्त होता है, तो वो भी भारित व्यय के अंतर्गत आ गया। तो इसका उत्तर सीधा सा आप लोगों के हो गया। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019, जब से जम्मू कश्मीर पुनर्गठन 2019 हुआ है, लगभग हर एक एग्जाम को छोड़कर इसका प्रश्न आता है। 106वें संविधान संशोधन के तहत आप लोग जानते हैं कि महिलाओं को लोकसभा और विधानसभाओं में एक तिहाई आरक्षण का प्रावधान किया, हालाँकि वो अभी प्रभावी होना है, लेकिन जब से ये संविधान संशोधन भी हुआ है, मान के चलिए आने वाले 4-5 साल तक लगातार इनमें से प्रश्न आएँगे। तो जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 के प्रश्न आएँगे। इसके अलावा 106वां संविधान संशोधन जो है जिसके तहत महिलाओं को आरक्षण का प्रावधान किया गया, हर दूसरे एग्जाम में आपको यहां से प्रश्न मिलेंगे और हर चीज आपको ठीक से इनकी पढ़नी है और हम प्रयास करें कि सारे अधिनियम ठीक से आपको करवाएँ। तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर वर्ष 2019 को यह लागू होता है, क्योंकि आ, सरदार वल्लभ भाई पटेल के कारण आ, ये तिथि उनसे जुड़ी होने के कारण इस दिन लागू किया जाता है, क्योंकि उन्होंने भारत के आ, जो है एकीकरण में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। आप ये भी जानते हैं कि जम्मू कश्मीर एकमात्र ऐसा राज्य था जिसको आजाद भारत के बाद में उसको दो भागों में बांट दिया गया और दो केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए, एक लद्दाख और दूसरा जम्मू कश्मीर। आज तक संघ शासित प्रदेशों को राज्य जरूर बनाया गया, लेकिन यह पहला अवसर था कि किसी राज्य को संघ शासित प्रदेश बनाया गया। अनुच्छेद 105 से संबंधित है। आप जानते हैं कि अनुच्छेद 105 संसद के विशेषाधिकारों से संबंधित है और हमने तुलनात्मक अध्ययन किया इस पूरे टॉपिक का। आर्टिकल 194 राज्य विधानमंडल के सदस्यों के विशेषाधिकारों से संबंधित है। तो पहला बात, इसका उत्तर तो सीधा सीधा हो गया कि अनुच्छेद 105 संबंधित है संसदीय विशेषाधिकारों से संबंधित। चूँकि आप ध्यान रखना कि राज्य विधानसभा के विशेषाधिकारों से संबंधित जो है आर्टिकल 194 है और राष्ट्रपति के विशेषाधिकार या राज्यपाल के विशेषाधिकारों से संबंधित आर्टिकल 361 है। यहां से भी काफी अच्छे प्रश्न आते हैं। अगला, राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं? ये तो आप सब जानते हैं कि 12 सदस्यों को राष्ट्रपति राज्यसभा में मनोनीत कर सकते हैं और इसका प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 80 के खंड 3 में है। लेकिन बहुत अच्छा प्रश्न ये बनता है कि किन्हें मनोनीत कर सकते हैं, तो वो मनोनीत उन्हें कर सकते हैं जिनके पास में व्यवहारिक अनुभव है, व्यवहारिक अनुभव और विशेष ज्ञान है। व्यवहारिक अनुभव और विशेष ज्ञान, ध्यान रखना इस प्रकार की शब्दावली का स्पष्ट उल्लेख है आर्टिकल 80 के खंड 3 में। और आजकल तो आप लोग जानते हैं कि सीधे-सीधे लैंग्वेज ही पूछी जाती है, तो जिन्हें विशेष ज्ञान है और व्यवहारिक अनुभव है, यह भी ध्यान रखना है कि पहले शब्द लिखा हुआ विशेष ज्ञान और उसके बाद लिखा हुआ व्यवहारिक अनुभव, किन क्षेत्र में उसका भी उल्लेख है और उसका क्रम भी आपको याद रखना होता है। मैंने कई बार आपको याद करवाया है। साहित्य, साहित्य विज्ञान, इसके जोड़े से याद रखो, साहित्य विज्ञान और कला, और अंत में समाज सेवा, चार में समाज सेवा, ठीक है। और ध्यान रखना, ध्यान रखना आर्टिकल 171 के खंड 5 के तहत राज्यपाल राज्य विधान परिषद में, राज्यपाल राज्य विधान परिषद में उसकी कुल सदस्य संख्या के 1/6 सदस्यों को, हालांकि कहीं पर भी 1/6 सदस्य लिखा हुआ नहीं, ऐसा लिखा हुआ है शेष सदस्यों को वो मनोनीत कर सकते हैं। और यहां वहां 5 आधारों का उल्लेख है, यहां 4 आधार है, वहां पांचवा जो प्लस होता है वो ये होता है, यहां होता है सहकारी आंदोलन, सहकारी आंदोलन। तो सहकारी आंदोलन में योगदान के आधार पर लोक राज्यसभा में सदस्यों को मनोनीत नहीं किया जा सकता, लेकिन राज्य की विधान परिषद में मनोनीत किया जा सकता है। यह अंतर समझना होगा आपको 83 और 171 5 में राज्यपाल जो विधान परिषद में सदस्यों को मनोनीत करते हैं उनके आधार क्या है, और राष्ट्रपति जो राज्यसभा में सदस्यों को मनोनीत करते हैं उसके आधार क्या है, और जहां अंतर है वही तो प्रश्न है। तो इसका उत्तर तो आपके हो गया 12। आगे।